नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में vodafone idea स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज इस स्टॉक के q4 के नंबर्स डिक्लेयर होने वाले हैं। तो नंबर्स के क्या एक्सपेक्टेशन है, आगे के क्या न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है, सभी पॉइंट्स को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। वैसे पहले आपको ये देखना होगा कि पास्ट वन मंथ के ट्रेंड क्या रहे हैं। तो यहाँ कंसोलिडेट पॉजिटिव ट्रेंड रहा और 2.7% की तेजी स्टॉक ने पिछले वन मंथ में दिखाई है। अब मैं एक बड़ी पहले तो इसके प्रीव्यू को समझेंगे कि Vodafone Idea net loss quarter ended March thirty first two thousand twenty four is expected to widen on year on year basis according to estimate by three brokerage houses ने अपने एस्टिमेट जारी करे, जहां एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि लॉस 7300 करोड़ से लेकर के 7700 करोड़ के बीच में होने वाला है। सबसे पहले नुवामा को समझेंगे। नुवामा लगभग 14% नेट लॉस के इंक्रीमेंट को एक्सपेक्ट कर रहा है। मोतीलाल एक्सपेक्ट जो है वो लगभग 7700 करोड़ के लॉस एक्सपेक्ट कर रहा है। अब अगर रेवेन्यू के एक्सपेक्टेशन की बात की जाए तो revenue for the quarter is expected to be around 10690, यानी 10,690 करोड़ के रेवेन्यू एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। और ये कंसोलिडेट पॉजिटिव फॉर्म में है। नुवामा जो है वो भी 10,779 करोड़ रेवेन्यू एक्सपेक्ट कर रहा है, जो कि 2.33% के गेन है। और पिछले कई क्वार्टर से stock in between ten eleven hundred, ten eleven thousand crore के आसपास के ही रेवेन्यू को डिक्लेयर कर रहा है। लॉसेस नियर अराउंड 7,000 करोड़ का हो रहा है और लॉसेस का ही एक बड़ा कंसर्न है। यहाँ देखेंगे नेट लॉसेस नुवामा के द्वारा जो एक्सपेक्टेड है, तो मैं इस समय ये कहूँगा कि इसके जो सेल्स हैं वो कंसोलिडेट हैं, ठीक है। एक बार अगर सेल्स देखें तो सेल्स आपको पूरा कंसोलिडेट फॉर्म में लगभग 10,000 करोड़ के आसपास के ही सेल्स पिछले कई क्वार्टर से देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर लॉसेस देखें तो यहाँ 4,500 करोड़, फिर जो ये 7,000 करोड़ के आसपास आया, उसके बाद देखेंगे कि 7,000 करोड़ के 7,000 करोड़ के आसपास के ही लॉस कंटिन्यू रहे और ये एक बड़ा कंसर्न है। हालांकि यहाँ कंपनी ने ऑलरेडी 45,000 करोड़ के फंड रेज को लेकर के जो बातें कही उसमें 25,000 करोड़ रेज हो चुका है। अब डेट के थ्रू भी फंड रेज करने की तैयारी चल रही है।
दूसरी खबर, यहाँ इस समय एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मॉर्गन स्टैनली के जो ग्लोबल इंडेक्स हैं पोटेंशियल उसमें इंक्लूजन हो सकता है और राइजिंग मैक्सिमम अपर साइड के टारगेट 23 तक एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। यहाँ देखेंगे the telecom sector provider may be included in MSCI global standard index according to Nuvama alternate and quantitative research. जो नुवामा ने जो रिसर्च डिक्लेयर करे वहाँ ये बातें कही गई हैं। इस समय जो फंड रेज को लेकर के बातें थी वो हमने ऑलरेडी आपके साथ शेयर करा। और यहाँ देखेंगे कोटक के द्वारा, कोटक सिक्योरिटी के द्वारा 23 तक के लेवल्स अपर साइड में एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि Kotak believe that the fund raising exercise from Vodafone Idea ensure continuation of three plus one market construction in the medium term. Three plus one allots to the three private player जो कि रिलायंस जियो, भारती एयरटेल और vodafone idea. यानी ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि vodafone idea मरेगी तो नहीं और यहाँ से एक sustainable slow and steady upper side trend दिख सकता है। आज का वॉल्यूम देखें तो लगभग 24 काफ़ी नॉमिनल वॉल्यूम है, 24 करोड़ के आसपास का। अब मैं एक बार इसके चार्ट को दिखाऊं। चार्ट अभी भी एक रेंज में है, ये पूरा ही रेंज है और मिनिमम 15 के ऊपर का ब्रेकआउट इम्पोर्टेंट चाहिए। एक बार ये 15 के ऊपर के ब्रेकआउट देता है तो फिर हम 19, 24 और 40 प्लस के लेवल एक्सपेक्ट करेंगे। और आज के क्वार्टरली नंबर्स ही ये बात डिसाइड करने वाला है कि ट्रेंड अपर साइड या लोअर साइड दिखेगा। हायर प्रोबेबिलिटी है कि इस जोन में कंसोलिडेट के बाद अपर साइड की प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट दिख सकता है।